उत्तर प्रदेश में बारिस का कहर जारी है पिछले 48 घंटों से हो रही भारी बारिस ने प्रदेश के कई जिलों को जलमगन कर दिया है 20 से ज़्यादा सहरों में भारी बारिस दर्ज की गई है जिससे जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है पूला पानी काउप्रेस के अंदर जा रहा है यह रही है नमस्कार आप देख रहे हैं इस राओ और मैं हूँ आपके साथ निकल सिर्वास्तो उत्तर प्रदेश में पिछले 48 घंटों से हो रही मूसला धार बारिस अब आफ़त बनकर बरस रही है प्रदेश के 20 से ज़्यादा सहरों में भारी बारिस दर्ज की गई है जिससे जलवराओं और बार जैसे हालात उत्पन हो गए है मौसल विभार ने ताजा अलट जारी करते हुए रविवार को भी प्रदेश के कई हिस्सों में बारिस होनी की संभावना जताई है पुलरी यूपी के कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिस हो सकती है जबकि पस्च में यूपी के कुछ छेत्रों में बहुत हलकी बारिस की संभावना है लखनाओं आईमडी ने 26 जिलों में भारिस बारिस का एलो अलर्ट जारी किया है जबकि दिवर्याक, पुसी नगर, गोरगपुर, महराज गंज और सिधार नगर जिलों में आरेंज अलर्ट जारी किया है इन इलाकों में बिजली गिरने की भी संभावना है सनिवार को हुई बारिस ने भीशर तबाही मचाई अलग-अलग घटनाओं में कुलपाश लोगों की मौत हो गई जौनपूर के समवनसा गाओं में घर के अंदर सो रहे मा बेटे पर आकासी बिजली गिर गई जिससे मा की मौके पर ही मौत हो गई और बेटा गंभीर रूप से जुलस गया वहें बर सखी थाना इलाके में बकरी और भेर चलाने गए एक बुजली की भी बिजली गिरने से मौत हो गई अभी बारिस की विज़े से बार के हालात भी बन गए है परताफगर, गोरतपूर, प्रियागरा, सिधार्ट नगर और अमबेटगर नगर समेत कई जिलों में जलभराओ की समस्या हो गई है गोरतपूर में पिछले 48 गंटे से हो रही बारिस ने सहर की कालोनियों को जलमगन कर दिया नगर निगम के टीम पानी निकालने की कोशिसों में लगी है लेकिन इस्तिती अभी भी कमभीत बनी हुई है महराज गंट जिले में लगातार बाजिस से नदी नाले उफान पर है महाव नाले का पस्चमिटेट बंद नेपाल से इस्तित तरकुलवा में तूट गया जिससे बाढ़ का पानी भारतिय सीमा में परवेस कर गया है कई गाओं में फसले डूप चुकी है और ग्रामीर बाढ़ के पानी से भैवीत है आगे भी वाइस का सिल्चला जाई रहने के संभावना है ऐसे में लोग को सतर रहने की सलाय प्रसासन दे रहा है हमारी भी नजर मौसम विभाग के हर उस अपडेट पर है जो आप के लिए जानना जरूरी है ताजा खबरों के लिए जुड़े दहने सनाओ के साथ अगर आपको यह रिपोर्ट पसंद आई तो कि पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को सेर करना ना भूलें धन्यमाद